Bharat में महिलाओं को सभी वर्गों में समान अधिकार देने के लिए कई गठन बनाए गए हैं, जिसके चलते दिल्ली के विधानसभा में चैम्बर ऑफ़ ट्रेड व इंडस्ट्री वीमेन काउंसिल द्वारा सीटीई सैलून ओनर्स काउंसिल का गठन किया गया। इस कार्यक्रम को चैम्बर ऑफ़ ट्रेड Brijesh Goyal व woman council president Malvika Sawhney द्वारा आयोजित किया गया। इस अवसर पर कई मुख्य अतिथि उपस्थित रहे और उन्हें सम्मानित किया गया।
सबसे पहले मैं बधाई देना चाहती हूँ सीटीआई के जो प्रेसिडेंट हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, उनके जो फाउंडर हैं, उनको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ।
कह रहा हूँ बार बार, आप मान नहीं रहे हो। बाहर करवा लेंगे, मैं बार बार कह रहा हूँ आपको।
बहुत ही इनोवेटिव आइडियाज़ के साथ हर एक डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के लोगों को वो जोड़ते हैं और देश भर की एक काउंसिल बनाते हैं।
चलो इनका भी
आज इन्होंने अपनी सलून काउंसिल का इनॉग्रेशन किया है। उनके एग्जीक्यूटिव मेंबर्स, उनके प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट को आज हमने यहाँ पर सर्टिफिकेट्स देकर जो है सम्मानित किया है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये फील्ड में जो है पूरे देश में अच्छे से एक नए बिजनेस आइडिया के साथ और एक नए बिजनेस टैग के साथ जो है इस मार्केट इंडस्ट्री में उभरेगी।
सीटीआई जैसा कहा कि दिल्ली और देश का सबसे बड़ा व्यापारी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, व्यापारी संगठन है। हमने अलग अलग तरह की काउंसिल्स बनाई है, footwear council, hardware council, timber council, stainless steel council, automobile council, diamond council, jewellery council, अलग अलग ट्रेड की अलग अलग काउंसिल्स बनाई है। इसका मकसद यही है कि व्यापारियों को, उस ट्रेड के व्यापारियों को एक प्लेटफॉर्म पे लाना और सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाना, उस ट्रेड की जो स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स हैं उनको सरकार तक पहुंचाया जाए और पूरे उस ट्रेड के जितने व्यापारी हैं वो एक मंच पे आके अपनी आवाज़ कह सकें और एक बुलंद उनकी आवाज़ हो, यूनाइटेड होंगे। कहते हैं ना संगठन में शक्ति है, तो संगठित करना। और आज ना केवल यहाँ दिल्ली के बल्कि उत्तर प्रदेश से, इंदौर से लोग आए हैं, यहाँ पे मुंबई से आए हैं, यहाँ से मिर्ज़ापुर से आए हैं लोग, बनारस से आए हैं लोग, जयपुर से आए हैं, सिरसा से आए हैं, देश के अलग अलग प्रांतों से यहाँ पे सैलून ओनर्स आई हैं। मैं सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और सीटीआई आज यहाँ पे मुख्य अतिथि के रूप में IAS officer actor model Abhishek Singh ji पधारे, दिल्ली विधानसभा की डिप्टी स्पीकर राखी बिरला जी पधारी, हम उनका भी बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं। और सभी को आज ट्रॉफी और सर्टिफिकेट प्रदान किए गए। ऐसे आगे भविष्य में भी सीटीआई इस तरह की और बहुत सारी काउंसिल्स बनाता रहेगा और व्यापारियों को उत्साहित, प्रोत्साहित और सम्मानित करता रहेगा।
आज का कार्यक्रम ब्रिजेश जी द्वारा आयोजित था। सीटीआई का बहुत ही सुंदर पहल है कि सभी सैलून ओनर्स को एक छत के नीचे लेकर के आना। ब्यूटी और वेलनेस हमारे देश की बहुत ही तेज़ी से बढ़ता हुआ एक सेक्टर है और मैंने जैसा कि कहा यहाँ पर कि हमारी देश आज 5th largest economy है वर्ल्ड का।
अगर हम इस ब्यूटी और वेलनेस सेक्टर को आगे लेकर के जाते हैं तो बहुत ढेर सारी महिलाओं को बहुत अच्छे रोज़गार के अवसर मिलेंगे। महिला सशक्तिकरण की ओर ये एक बहुत अच्छी पहल है। अगर हम जिसको जितने ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे उतना ही ज़्यादा से ज़्यादा हम गाँवों में पहुंच सकेंगे, दूर दराज के इलाकों में पहुंच सकेंगे। तो मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं ब्रजेश जी को, इस पहल को और आगे लेकर के जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को जोड़ें, जो नए लड़के लड़कियां हैं उनको जोड़ें, मिलेनियल्स को जोड़ें।
इस गठन में अलग अलग राज्यों से आकर सैलून ओनर्स शामिल हुए, जिसमें कई लोगों ने बिजनेस को कैसे बढ़ाया जाए उसकी जानकारी दी गई। इस सीटीई सैलून ओनर्स काउंसिल गठन का मुख्य उद्देश्य महिलाओं को प्रोत्साहित करना व उनके बिजनेस में आने वाली समस्याओं का समाधान करना है।
सलोन ऑनर्स की काउंसिल का गठन किया गया है और इसको एक बहुत बड़े ग्रुप ने काफ़ी सारे जो जितने भी बड़े ब्रांड आप सोच सकते हैं वो सभी ब्रांड इस काउंसिल में आ चुके हैं। कुछ जो रह गए हैं वो भी हमें बल्कि उनको ये कहना पड़ा कि अब कुछ समय रुके, हम एक और बार फिर से एक कार्यक्रम करेंगे। तो बहुत अच्छा आयोजन हुआ, सब ने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और सलोन काउंसिल जो ऐसी है ऐसी वो महिलाओं को भी और साथ में कई बार पुरुषों के साथ भी इस काउंसिल के गठन से ये हुआ है कि इस व्यापार को बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म मिला है। उनकी जो मुद्दे हैं, उनकी जो समस्याएं आएंगी, जो उनके पॉलिसी मेकिंग रिलेटेड इश्यूज़ होंगे, वो हमेशा CTI के द्वारा हमारी कोशिश रहेगी उन्हें एक प्लेटफॉर्म मिलता रहे।
आज हमारा चैम्बर ट्रेड इंडस्ट्री का प्रोग्राम है and as a president of Diet and Nutrition Council it's always my honour to be part of CTI and it is being amazing. और जिस तरीके से आज सलून ऑनर्स काउंसिल का लॉन्च हुआ है, I feel so amazed and Vidhan Sabha is a dream of everyone, जो हमारे फाउंडर ऑफ CTI Brijesh जी की वजह से पूरा होता है। And congratulation to entire.
जिन्होंने सैलून एसोसिएशन को अपनी पोर्टफोलियो में डाला। और पहले हमारे को लगता था कि हमारे साथ कोई भी नहीं है, आज हमारे को फील हो रहा है कि हम एक कॉर्पोरेट की तरफ और एक प्रोफेशनल की तरफ जा रहे हैं और इसका हम बहुत थैंकफुल हैं।